Hello everyone, welcome to EduMandala. जो लास्ट वीडियो थी हमने उसमें जाना था कि इंडिया ने COP26 में अपने नेशनल लेवल्स पे जो गोल्स डिक्लेयर किए हैं हमने कल उनके बारे में पढ़ा था। और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि COP26 के साइडलाइन में इंडिया ने क्या-क्या प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए हैं ग्लोबल लेवल पे क्लाइमेट चेंज को देखते हुए। तो ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, चलिए आगे इस बारे में जानते हैं। वाई न्यूज़ जो इंडिया है, इंडिया ने COP26 जो Glasgow में हुए है इसमें अपने दो एम्बिशियस प्रोजेक्ट आगे लॉन्च किए हैं। वो दो हैं CDRI IRIS and the second one is green grid initiative. जो प्रोजेक्ट्स हैं इनको हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये एडेप्टेशन और मिटिगेशन जो है क्लाइमेट चेंज के अगेंस्ट में उसमें हमें हेल्प करेंगे। अडेप्टेशन जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जो वर्ल्ड है उसको अडेप्ट कर लेगा और जो भी उससे लॉसेस हो रहे हैं उनको मिनिमाइज करेगा। आयरिस CDRI infrastructure, ये क्या है? CDRI coalition for disaster resilient infrastructure, ये है कि जो मेंबर कंट्रीज़ हैं इसमें CDRI की, इसमें 26 मेंबर कंट्रीज़ हैं जिसमें United State, Germany, UK, Australia, Brazil, Bangladesh, Afghanistan, Nepal, Bhutan, Sri Lanka और जापान जैसी कंट्रीज़ हैं। CDRI जो है एक नॉलेज सेंटर की तरह काम करेगा और यहाँ अपनी जो मेंबर कंट्रीज़ हैं ये उनके साथ शेयर करेगा और उनको सिखाएगा बेस्ट प्रैक्टिसेस ताकि वो अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डिज़ास्टर प्रूफ बना सकें। ऐसा नहीं है कि जो CDRI है न्यू इंफ्रास्ट्रक्चर बनाएगा, जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है उन सबको वहाँ पर तुड़वा के नया कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाएगा, बल्कि अपनी जो मेंबर कंट्रीज हैं उनको गाइड करेगा, उनसे प्रैक्टिसेस शेयर करेगा कि वो कैसे किस तरीके से ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर बना सकते हैं जो डिज़ास्टर्स के टाइम पे रेजिलिएंट हो, जिससे नुकसान ना हो। तो क्योंकि क्लाइमेट के क्लाइमेट चेंज की वजह से जो इफ़ेक्ट्स होते हैं, जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं उसके बढ़ते जा रहे हैं, जैसे कि जापान है, नेपाल है, भूटान है, यहाँ पे अर्थक्वेक्स काफ़ी ज़्यादा आते हैं। जापान के अंदर साइक्लोन्स भी काफ़ी ज़्यादा आते हैं। श्रीलंका एक आइलैंड नेशन है जहाँ पे अगर सी लेवल बढ़ा तो इस नेशन को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। अफगानिस्तान में डेजर्ट्स हैं, बांग्लादेश का एक साइड लगता है उधर बे ऑफ बंगाल में जहाँ पे साइक्लोन्स काफ़ी ज़्यादा आते हैं। ऑस्ट्रेलिया और ब्राज़ील में हम सुनते रहते हैं कि फॉरेस्ट फायर हो चुकी है, वो जंगलों में आग लग चुकी है, हमने अभी लास्ट टाइम काफ़ी ज़्यादा सुना था इस बारे में। तो ऐसे ही और हमने देखा था कि यूरोप में भी हीट वेव आई थी। तो बहुत कुछ हो रहा है क्लाइमेट चेंज की वजह से, तो इस वजह से हमें अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। इसके लिए CDRI का गठन किया गया है। तो the coalition will not create any new infrastructure but instead will work towards making existing and upcoming infrastructure in member countries more robust and resilient so that they can withstand the climate disasters like flood, heat wave, cyclone, forest fires, rains and other such events. अब CDRI के अकॉर्डिंग जो लो इनकम कंट्रीज़ हैं, जो मिडिल इनकम कंट्रीज़ हैं, उनके अंदर अगर हम एक डॉलर की भी इन्वेस्टमेंट करेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर को स्ट्रेंथन करने के लिए, तो जब वहाँ पे कोई डिज़ास्टर स्ट्राइक करेगा तो वहाँ पे कम से कम फोर डॉलर का जो लॉस होगा वो कम होगा जो पहले होता था एक डॉलर की इन्वेस्टमेंट पे।
अब जो एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स है वो हमारे डे बाय डे इंक्रीज़ कर रहे हैं, उनकी फ्रीक्वेंसी और उनकी इंटेंसिटी बढ़ती जा रही है। भले ही हम जो भी एक्शंस ले रहे हैं क्लाइमेट चेंज को काउंटरएक्ट करने के लिए, लेकिन वो उसके बाद भी हमें ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि डिज़ास्टर्स की फ्रीक्वेंसी और intensity day by day increase ही होगी फ्यूचर में, तो इसके लिए हमें प्रिपेयर रहने की ज़रूरत है। Floods, heat waves, forest fires हर ईयर जो है ये बढ़ते जा रहे हैं, इंटेंस होते जा रहे हैं, तो हमें इनसे कॉप अप करने की ज़रूरत है। अगर हम एग्जांपल लें तो इंडिया की ईस्टर्न कोस्ट पे ही उड़ीसा और आंध्र प्रदेश में बहुत ज़्यादा पावरफुल और फ्रीक्वेंट फ्रीक्वेंट साइक्लोन्स आने लगे हैं। अम्फन भी आया था, जैसे कि आप लोगों को ध्यान होगा। अब अगर हम इस बारे में बात कर रहे हैं तो ये शुक्रिया अदा हमें मानना चाहिए, शुक्र मानना चाहिए कि बहुत थैंकफुल होना चाहिए हमें कि जो वार्निंग और ट्रैकिंग सिस्टम्स हैं, टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट होने की वजह से साइक्लोन्स के बारे में या बाकी डिज़ास्टर्स के बारे में हम पहले पता चल जाता है और हम वहाँ से लोगों को निकाल लेते हैं, इवैक्यूएट कर लेते हैं, जिसकी वजह से कि जो लॉस ऑफ लाइफ है वो तो काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है, लेकिन जो इंफ्रास्ट्रक्चर में जो खतरा मंडरा रहा था वो अभी अभी भी वहीं का वहीं है, तो हमें उसे भी काउंटरेक्ट करने की ज़रूरत है। जब भी कोई डिज़ास्टर आता है तो पावर प्लांट्स काम करना बंद कर देते हैं, जो कम्युनिकेशन टावर है वो डैमेज हो जाते हैं, street lights street lights uproot हो जाती हैं और जो फ्लाइट और ट्रेन की सेवाएं हैं हमें वो भी बंद करनी पड़ती हैं। ये एक कास्केडिंग इफेक्ट होता है जब भी कोई डिज़ास्टर आता है और इसकी वजह से जो नुकसान होता है उसकी भरपाई में बिलियंस ऑफ डॉलर्स हर साल खर्च होते हैं। तो सी डी आर आई एक सी डी आर आई का एम यही है कि ये जो डैमेज और डिसरप्शंस हैं इनको हम जल्दी से जल्दी कम कर सकें। I S A, harnessing the solar power. I S A is International Solar Alliance, जिसका गठन 2015 में पेरिस क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस के टाइम पे हुआ था। I S A का मेन ऑब्जेक्टिव है कि लार्ज स्केल पे हार्नेस करे और एक्सप्लॉइट करे सोलर एनर्जी को। इक्वेटोरियल और ट्रॉपिकल रीजन्स में जो कंट्रीज़ आती हैं वहाँ पे सनलाइट की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है और ऑलमोस्ट पूरे साल ही वहाँ पे सनलाइट भरपूर मात्रा में मौजूद होती है, जो कि सफिशिएंट है to meet the energy needs of the many countries in this belt. लेकिन दुर्भाग्यवश अनफॉर्चुनेटली जो सोलर पावर है इन एरियाज़ में वो बहुत कम डिप्लॉयड है। अब I S A इसी चैलेंज इसी चीज़ के ऊपर काम कर रही है कि वो इस चीज़ को चेंज करे और जो डिप्लॉयमेंट है सोलर पावर की यहाँ पे उसको इंक्रीज़ करे by bringing down the cost of the technology and finance. ये जो आप इस मैप में देख रहे हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में जितनी भी कंट्रीज आती हैं यहाँ पे जो सोल जो सनलाइट होती है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आती है। तो इन इस रीजन में, इस रेड रीजन में जो भी कंट्रीज़ होंगी वो I S A में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगी।
इससे हम ये उम्मीद कर रहे हैं कि बहुत सारे नंबर कि large number of countries aggregate करेंगी for the demand and standardization of the equipment and grid, promoting research and development. अब I S A का जो ड्रीम है उसको रियलाइज़ करने के लिए one sun one world one grid project को भी एक नाम दिया गया है, मतलब कि ये प्रोजेक्ट अब लाया गया है इंडिया के द्वारा। O S O W O G project जो है इंडिया ब्रिटेन के साथ मिलकर भी लाया है। That proposes common grid through more than 100 countries so that the solar power can be transferred from one country to the another. इसकी वजह से क्या होगा, जो एनर्जी सप्लाई है वो स्टेबलाइज हो जाएगी और जो लोकल और नेशनल फ्लक्चुएशंस होते हैं सनलाइट की अवेलेबिलिटी में वो भी मैनेज हो जाएंगे। And maintain the reliable base load capacity at all times. ISA और CDRI दोनों ही इंडिया के अटैम्प्ट है ताकि वो Climate Change की लीडरशिप में लीडरशिप को क्लेम कर सके। इन दोनों ही इनिशिएटिव से वाइड स्प्रेड, इन दोनों ही इनिशिएटिव्स को वाइड स्प्रेड सपोर्ट मिल रहा है सभी कंट्रीज से, Developing Countries से भी और डेवलप्ड कंट्रीज से भी। जो सोलर अलायंस है इसकी वजह से जो ग्रीन हाउस गैसेस की वजह ग्रीन हाउस गैसेस जो है वो कम रिलीज़ होंगी और ये मिटिगेट करेगा उसके अफेक्ट को, क्योंकि फॉसिल फ्यूल्स जो हैं वो कम यूज़ होंगे तो कार्बन एमिशन कम होगा। और जो CDRI है वो एड्रेस करेगा issues of energy access and energy secure sorry is aimed at the adaptation goal, क्योंकि जो भी डिज़ास्टर्स हो रहे हैं, डिज़ास्टर्स की वजह से हमें अडेप्ट भी करना पड़ेगा खुद को, तो उसकी वजह से या मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर हो गए हमारे स्ट्रेंथन कर रहा है। Together they form India's vision for a global climate action that also takes into account issues of equity, development and special needs of developing and least developed countries. IRIS, Equipping Island States. IRIS stands for Infrastructure for Resilient Island States. OSOWOG की ही तरह आयरिस भी एक प्रोग्राम है जो इंडिया ने लॉन्च किया है, और जैसे OSWOG एक रियलाइजेशन है ऑफ I S I S A, वैसे ही आयरिस भी एक रियलाइजेशन है CDRI initiative का। जितने भी स्मॉल आइलैंड नेशंस हैं, जितने भी स्मॉल आइलैंड स्टेट्स हैं, वो बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है Climate Change के लिए, क्योंकि जैसे ही कुछ बड़ा डिज़ास्टर आता है तो वहाँ पे उन बहुत ज़्यादा हमें प्रॉब्लम देखने को मिलती है। और यहाँ पे ये खतरा रहता है कि इन नेशंस के ऊपर तलवार खतरे की जो घंटी है ये हमेशा मंडराती रहती है, तलवार जो है मंडराती रहती है कि वो किसी भी टाइम पे जो ग्लोबल मैप है उस पर से वाइप आउट हो जाएंगे। According to the CDRI, several small island states have lost as much as 9% of their GDP in single disaster in the last few years. जो CDRI के को चेयर हैं, को चेयर हैं एग्जीक्यूटिव काउंसिल कमल किशोर, उन्होंने बोला है कि जो स्मॉल कंट्रीज़ हैं उनको ज़्यादा नुकसान होता है जब भी कोई डिज़ास्टर आता है, क्योंकि वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो लिमिटेड है। वहाँ पे अगर जैसे कोई बड़ी नहीं बड़ी कंट्री है और वहाँ पे बहुत सारे एयरपोर्ट्स होते हैं, जब भी कोई डिज़ास्टर होगा तो उसकी वजह से अगर एक दो एयरपोर्ट बंद भी हैं तो वो बाकी जगहों का यूज़ कर सकते हैं, बाकी एयरपोर्ट्स का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो छोटी कंट्रीज़ होती हैं, जो स्मॉल आइलैंड नेशंस हैं, वहाँ पे होता है कि एक ही एयरपोर्ट है और डिज़ास्टर की वजह से वो बंद हो गया तो उनका जो लिंक है outside world, outer outside world से वो कहीं ना कहीं ब्रेक हो जाता है सिंग जब सिंगल एयर स्ट्रिप होती है तो। It is not surprising that several small island states have joined the IRIS platform and have been drawing up the plans to implement it. The main work would involve mobilizing and directing financial resources towards building resilient infrastructure in these countries. Retrofitting existing infrastructure, जो एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके अंदर ये चेंजेस लाना ताकि वो रेजिलिएंट बन सकें, वार्निंग सिस्टम्स को डेवलप करना और शेयरिंग ऑफ बेस्ट प्रैक्टिसेस। अब ग्रीन ग्रिड इनिशिएटिव क्या है? ग्रीन ग्रिड इनिशिएटिव के अंदर आता है हमारा O S W O G project, one sun one world one grid project, जो इंडिया ने लॉन्च किया है ब्रिटेन के साथ मिलकर। India had proposed connecting solar solar energy supply across the borders at the International Solar Alliance in 2018 to allow the parts of the world with access renewable power to send powers to the other countries. The proposal is aimed at addressing the issue of reliability of supply from solar power plants which do not generate electricity after the sun has set. लेकिन जैसे कई नेशन हैं जहाँ पे अगर दिन है, दिन के टाइम पे तो वहाँ पे सोलर पावर मिल जाएगी, सोलर एनर्जी वहाँ पे उनको मिल रही है, वो उसका यूज़ कर सकते हैं, उसको इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। और जहाँ उसी टाइम पे जब दू, दूसरे नेशन से वहाँ पे रात हो रही होगी तो उस टाइम पे जिस नेशन में दिन है वहाँ से एनर्जी जो है ट्रांसफ़र होके दूसरे नेशन में जाएगी जहाँ पे इस टाइम पे रात है, जिसकी वजह से एनर्जी का जो फ्लो है वो कॉन्टीन्यूस रहेगा। OSOWOG is also aimed at addressing the issue of high cost energy storage. Power and Renewable Energy Minister R.K. Singh has underscored the point that the high cost of energy storage is a key challenge to boosting the use of renewable energy. तो उन्होंने बोला है कि O S O W O G project की वजह से, इस इनिशिएटिव की वजह से जो नीड होती है स्टोरेज की, उसकी उसमें जो खर्चा होता है, जो को कॉस्ट आती है, वो अभी कम हो जाएगी। चैलेंजेस क्या हैं वो S W O G project के लिए? इसमें पहला मेजर जो चैलेंज बोलेंगे हम, ये बोलेंगे कि जो बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे एनर्जी ट्रांसमिशन में काफ़ी ज़्यादा खर्चा आएगा, ये बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होने वाला है।
तो O S W O G project के तहत ये बोला गया है कि जो सोलर पावर है वो पहले नेबरिंग कंट्रीज़ के बीच में ही, नेबर्स के बीच में ही ट्रांसफ़र की जाएगी। अगर हम एग्जांपल लें तो इंडिया, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार और नेपाल के बीच में ये पोटेंशियल है, कैपेसिटी है एनर्जी ट्रांसफ़र करने के लिए। तो इसको अगर हम फर्दर एक्सपेंड कर देंगे तो यहाँ पे सोलर पावर का ट्रांसमिशन आसानी से हो सकता है, क्रॉस बॉर्डर ट्रांसमिशन हो सकता है। जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है उन्होंने कमीशन की है एक स्टडी ताकि वो O S W O G project की फीजिबिलिटी को स्टडी कर सके, देख सके, और ये जो स्टडी है ये कंट्री बाय कंट्री बेसिस पे होगी और वो एग्जामिन करेंगे प्रोजेक्टेड पावर डिमांड कितनी है एक कंट्री की, वहाँ पे सप्लाई कैसे होगी, कितनी च-, क्या, किस मोड पे होगी, पॉसिबल है या नहीं है, और as well as the renewable energy resource potential. तो कंट्री बाय कंट्री बेसिस पे सारी स्टडीज़ की जाएंगी तो और फीजिबिलिटी को मेजर किया जाएगा। So this was all. I hope आपको आयरिस, I S A, O S और डब्ल्यू ओ जी प्रोजेक्ट सबके बारे में समझ में आया होगा। ये सारे ही प्रोजेक्ट इंडिया ने लॉन्च किए और ये इंडिया के लिए अभी बहुत ज़रूरी हैं, ग्लोबल लेवल पे भी ज़रूरी हैं, जिसको हर जगह से सपोर्ट मिल रहा है। तो thank you guys and subscribe our YouTube channel. Thank you.